बारिश के मौसम में अगर आपको कुछ भी समझ ना आए ना तो चलिए आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सोया बड़ी की बहुत ही टेस्टी सी रेसिपी। तो यहाँ पर मैंने गर्म पानी में सोया बड़ी को भिगो दिया था ताकि वो जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। ये थोड़ी सी हार्ड होती है ना तो अब हम क्या करेंगे, जब ये सॉफ्ट हो जाएगी तो इसका हम पानी निचोड़ देंगे और इसको पानी निचोड़ कर मिक्सी के जार में डाल देंगे। जो पानी हमने निकाला है उसे आप आटा वगैरह गूँथने में यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ हम पानी नहीं डालेंगे क्योंकि थोड़ी सी तो soyabean रह ही जाती है गीली। इसको हम मिक्सी के जार में डालकर इस तरह से पीस लेंगे। तो यहाँ हमने इसको साइड में रख दिया है। अब मसाला तैयार कर लेते हैं और मसाला बिल्कुल देसी तरीके से तैयार करेंगे। मैंने दो चम्मच सूखा साबुत धनिया, सूखी लाल मिर्च साथ में डाल दिया है, एक चम्मच जीरा, अदरक और प्याज। इन सभी चीज़ों को हम मिक्सी के जार में डाल देंगे और साथ में डाल देंगे टमाटर। तो मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं और अब इसको हम बिना पानी डाले पीस लेंगे। इस तरह से अगर आप ये मसाला पीसते हैं ना तो बिल्कुल वैसा टेस्ट आता है जैसे कि सिलबट्टे पे पीसे हुए मसाले का आता है। वही खुशबू आती है, वही फ्लेवर होता है और बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनती है इस तरह से अगर आप बनाएँ तो। अब हम क्या करेंगे, इसको निकाल के साइड में रख देंगे, ठीक है। तो सोया बड़ी को हमने पीस कर रख दिया था तो उसे उठा लेते हैं और उसमें हम मिलाएँगे नमक और चावल का आटा। आप यहाँ पर चावल के आटे की जगह पर बेसन भी मिला सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर चावल का आटा मिक्स कर रही हूँ। तो मैंने यहाँ पर चावल का आटा डाल दिया है तीन से चार चम्मच और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप इसको स्नैक्स के रूप में खाना चाहते हैं तो आप इस मिश्रण में और भी मसाले मिक्स कर सकते हैं। अब हम हाथों में थोड़ा सा तेल लगाएँगे और इस तरह से जैसे कि फ़िश का जो एक आपने फ़िश करी वगैरह अगर खाई हो या जो लोग नहीं खाते हैं उन्होंने देखी हो तो फ़िश करी का जैसे पीस होता है ना, उस तरह से यहाँ पर हम सारे पीसेस रेडी कर लेंगे। ये देखिए, यहाँ पर इस तरह से मैंने पीसेस को कर लिया है और सभी पीसेस को इसी तरह से तैयार कर लेना है। आपसे एक चीज़ और मैं शेयर करूँगी, आपको अगर इस तरह से नहीं करना है तो आप इसको सिलेंडर आकार में या लड्डू की तरह जैसे भी आपको करने हैं वैसे बना सकते हैं। अब यहाँ पर इनको हम करेंगे स्टीम। तो मैंने कढ़ाई में रख दिया था पानी, ऊपर से एक छन्नी रख दी है। छन्नी में आप थोड़ा सा एक दो बूंद तेल लगा सकते हैं और इन सभी पीसेस को यहाँ पर हम रख देंगे। तो इसे ना अगर आप इस तरह से स्टीम कर लेंगे तो होता क्या है, जब ये सब्ज़ी ग्रेवी में जाएगी ना, ये पीसेस ग्रेवी में जाएँगे तो पूरा दिन इसी तरह से रहेंगे, एक भी पीस घुलेगा नहीं कि घुल कर मिक्स होकर ग्रेवी में मिक्स हो जाए। तो इस तरह से आप इसको यहाँ पर स्टीम कर लीजिए। तो आप देख सकते हैं कितना बड़ा साइज हो गया है इनका स्टीम होने के बाद। थोड़ा सा इसको रख देंगे एक दो मिनट के लिए और बस जैसे ही ये ठंडे हो जाएँगे इनको हम निकाल लेंगे। ये देखिए, अब मैंने यहाँ पर तेल ले लिया है और इनको मैं फ्राई कर रही हूँ। अगर आप स्टीम नहीं करना चाहते हैं तो आप इसी तरीके से फ्राई भी कर सकते हैं। ये फैलते नहीं हैं, फटते नहीं हैं, आसानी से हो जाते हैं। लेकिन मैं इनको स्टीम करके इसलिए डाल रही हूँ ताकि जो हमने चावल का आटा इसमें डाला है वो अच्छे से कुक हो जाए। अब इनको हमें इस तरह से उलट पलट कर दोनों साइड से क्रंची कर लेना है। आप अगर इसको बना रहे हैं, संडे के दिन बना रहे हैं या नाश्ते में सुबह के टाइम आप सब्ज़ी बना रहे हैं तो आप इसको नाश्ते में खा सकते हैं, बच्चों को दे सकते हैं, बच्चों को भी बहुत पसंद आएगी और बच्चों के लिए ये फ़ायदेमंद भी बहुत है। soyabean में बहुत ढेर सारा प्रोटीन होता है। जो बच्चे जिन घरों में नॉनवेज नहीं बनता है उन घरों में अगर आप soyabean बनाएं ना तो बच्चों को नॉनवेज जैसी ही सारी चीज़ें मिल जाती हैं। अब गरम तेल में मैंने डाल दी है हींग और जो मैंने यहाँ पर मसाले पीस के रखे थे उन्हें हम डाल देंगे। सूखे मसाले, प्याज, टमाटर, अदरक जो पीसी थी उसे डाल देंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इतना अच्छा कलर और इतनी अच्छी खुशबू आती है। और हल्दी, मतलब हल्दी सिर्फ डाल रही हूँ मैं यहाँ पर, हल्दी और ये मीट मसाला, क्योंकि हमने धनिया पहले ही ले ली है, लाल मिर्च सूखी हमने पहले ही डाल दी थी, तो यहाँ पर हमें पाउडर डालने की ज़रूरत नहीं है। अब मैंने यहाँ पर नमक नहीं डाला है क्योंकि अगर हम किसी भी ग्रेवी में दही ऐड कर रहे हैं तो वहाँ पर हमें नमक पहले नहीं डालना है। अगर आप नमक डाल देंगे तो वो फटने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। यहाँ पर दही को अच्छे से फेंटेंगे और मसालों के साथ डाल देंगे। अब यहाँ पर मैं कलर के लिए ले रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च एक चम्मच भरकर, ताकि अच्छा सा कलर आ जाए। और ये देखिए हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और मसालों को बहुत बढ़िया से भूनेंगे। होता क्या है, जब भी आप कोई सब्ज़ी बनाइए और जैसे कि लोग कहते हैं कि नॉनवेज बन रहा है तो उसकी बहुत स्ट्रॉन्ग खुशबू आती है आसपास, तो वो मसाले बहुत अच्छे से भुने होते हैं इसलिए खुशबू आती है। अगर आप नॉर्मल रोज़ की सब्ज़ी के मसाले भी अच्छे से भूनेंगे ना तो उसकी भी खुशबू बहुत अच्छी आती है। तो ये देखिए मैं आपको तोड़कर एक दिखा देती हूँ। अगर आप इसको नाश्ते में खाना चाहते हैं तो आप इस तरह से इसको खा सकते हैं, ये बहुत अच्छा लगता है। सॉस वगैरह के साथ खाइए या चाय के साथ खाइए। और यहाँ पर हमारे मसाले बहुत अच्छे से पक गए हैं और तेल भी ऊपर आ गया है। तो अब हम यहाँ पर नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। नमक हमने थोड़ा सा सोया बड़ी के जो हमने पीसेस बनाए हैं उसमें भी डाला है, तो थोड़ा नमक ध्यान से डालिएगा। और आप यहाँ पर देख सकते हैं मसालों में कितना अच्छा कलर आया है और मसाले बहुत अच्छे से भुन रहे हैं। तो मसालों को मैं बहुत अच्छे से भूनती हूँ। इससे क्या होता है, जब आप खाना खाएंगे ना तो जो हल्दी पीलापन आ जाता है उंगलियों में, अगर मसाले अच्छे से भुने हों तो वो पीलापन कभी भी नहीं आएगा। अब यहाँ पर मैंने लिया है पहले एक गिलास पानी और इसको हम चलाएंगे और उसके बाद मैं एक गिलास पानी और ऐड करूँगी, क्योंकि जो soyabean के पीसेस हैं वो जब ग्रेवी में जाते हैं तो फूल जाते हैं और ग्रेवी को सोक कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने दो गिलास पानी डाल दिया है और इसको हम बॉयल आने तक पकाएंगे जब तक ये अच्छे से पक नहीं जाता है पानी इसका।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पानी अच्छे से पक रहा है। इसको लगभग मैंने छः से सात मिनट के लिए इसी तरह से मीडियम आंच पर पकाया था। जब तक पानी अच्छे से पका नहीं होगा तो ग्रेवी में अच्छा टेस्ट नहीं आएगा। अब यहाँ पर हम ये जो हमने पीसेस बना कर रखे हैं सोया बड़ी के, उनको हम डाल देंगे और इन्हें डालने के बाद भी हमको तीन से चार मिनट के लिए इसको धीमी आंच पर पकाना है ताकि इनके अंदर ग्रेवी अच्छे से चली जाए और ये एकदम नरम सॉफ्ट हो जाए। अभी आपको थोड़ी सी ग्रेवी पतली लग रही होगी, लेकिन जब आप इसको रख देंगे ना थोड़ी देर के लिए तो ये बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो जाती है, एकदम थिक हो जाती है, क्योंकि ग्रेवी बहुत ज़्यादा सोख कर लेते हैं ये। चावल का आटा है, चावल का आटा भी पानी को पीता है। और ये देखिए हमारी टेस्टी सी सोया बड़ी की सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई है। इसके आगे आप पनीर, नॉन वेज, फ़िश सब कुछ खाना भूल जाएँगे अगर आप एक बार मेरे तरीके से ये सोया बड़ी की सब्ज़ी बनाकर ट्राई करेंगे। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरी ये रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आई हो, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, रेसिपी पसंद आई हो तो आगे शेयर कर दीजिएगा। साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। और यहाँ पर मैं प्लेट में निकाल कर रख देती हूँ क्योंकि बिटिया रानी अभी खाने आने वाली है तो थोड़ी सी ठंडी हो जाएगी सब्ज़ी। और आप सबके साथ मुझे इसे कट करके भी शेयर करना था, मैं आपको इस तरह से दिखा दूँ कि ये कितने ज़्यादा सॉफ्ट बनकर तैयार होते हैं। तो ये देख सकते हैं आप कितने सॉफ्ट हैं। और यहाँ पर हमने आलू पनीर कुछ भी यूज़ नहीं किया है। इंजॉय कीजिए और रेसिपी को लाइक शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।